आज की इस वीडियो में हम गर्मा गर्म कचौड़ी बनाने जा रहे हैं फ्रेंड्स। तो कचौड़ी बनाने के लिए हमने ले लिए हैं आलू और इनको अच्छे से धो लिए हैं और इनको बॉईल भी कर लिया है हमने। ये आलू हमारे उबल चुके हैं और इनको अब हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। इनका छिलका हमने उतार लिया है और अब हम इसका बना लेंगे भरता। भरता बनाने के लिए हमने दो बड़े लहसुन ले लिए हैं और इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। प्याज के हमने छोटे टुकड़े कर लिए हैं और इसमें हमने हरी मिर्ची डाली है और हरा धनिया डालकर हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले में हमने लिए हैं, ये हमारा सूखा मसाला है जिसमें धनिया, जीरा और लाल मिर्ची है। नमक हम डालेंगे स्वादानुसार और इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। भरता हमारा बढ़िया सा बनकर रेडी हो जाएगा। इसको बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। सिर्फ हमें इंतज़ाम करने में थोड़ा टाइम लगता है, कचौड़ियाँ बनाने में इतना टाइम नहीं लगता है। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। अब हम कढ़ाई चढ़ा देंगे और इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकती हैं, हम सरसों का तेल ले रहे हैं। जब ये तेल हमारा जब तक गर्म होगा तब तक हम कचौड़ी भर लेते हैं। कचौड़ी भरने के लिए हम छोटी छोटी सी लोई काटेंगे और कचौड़ी बनाएंगे। लोई हमको बहुत बड़ी नहीं लेनी है, छोटी छोटी सी ही लोई बनानी है और इसको हम हाथ की मदद से ही बढ़ाएंगे। तो तेल उधर हमारा गर्म हो रहा है, हम इधर तीन चार कचौड़ी भरकर तैयार कर लेंगे। कचौड़ी का आटा भी आपको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं सानना है, थोड़ा सा ढीला आटा ही रहे तो ज़्यादा अच्छा है, सॉफ्ट रहता है क्योंकि इसको हम हाथ से ही बनाएंगे तो हमारा आटा बहुत सॉफ्ट है। आप लोग देख सकते हैं। आटा गूँथने का वीडियो हमने नहीं बनाया है क्योंकि आटा तो सभी को गूँथना आता है। तो आप देखिए इसी तरह से कटोरी का आकार देना है और इसी कटोरी के अंदर हमें जो आलू का भरता बनाया है वही भरना है। तो ये कटोरी हमारी बनकर तैयार है और इसी के अंदर अब हम भर देंगे भरता। तो देखिए हमें कचौड़ी कैसे बनानी रहती है। अगर आप हाथ से नहीं बनाना चाहती हैं तो आप बेलन की मदद से भी इसको बड़ा कर सकती हैं। तो देखिए ये हमने छोटी सी रोटी की तरह बेल लिया है बेलन से और इसको हम भर देंगे। तो हमने भर दिया है और इस तरह से हम इसको बंद कर देंगे चारों तरफ से। और चाहे तो हाथ की मदद से आप इसको बड़ा कर सकती हैं और चाहे तो बेलन की मदद से भी आप बढ़ा सकती हैं। तो हम हाथ की मदद से ही इसको बढ़ाएंगे, हम बेलन का सहारा बिल्कुल भी नहीं लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें तेल भी लगा लेंगे कि हमारे हाथों में ना चिपके।
तो देखिए ये हमारा आकार पूरी तरह से आ चुका है और हमारी कचौड़ी बनकर तैयार हो गई है। इसी तरह से हम तीन चार कचौड़ियाँ भर लेंगे और भरने के बाद हम तेल में फ्राई कर लेंगे, क्योंकि तेल हमारा गर्म हो चुका है। और अब हम एक एक करके इनको पका लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसको चलाते जाएंगे, कचौड़ी हमारी जलने ना पाए, हमें ध्यान भी रखना है और आगे का प्रोसेस हमें उसी तरह से करना है। उसी तरह से हम लोई बनाएंगे और कचौड़ियाँ भरेंगे। तो ये कचौड़ी हमारी एक तरफ से पक चुकी है, अब हम इसको चला देते हैं, दूसरी तरफ की भी पका लेते हैं। एक तरफ से हमारी कचौड़ी पक चुकी है और दूसरी तरफ से भी हमारी कचौड़ी पक चुकी है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। थोड़ा सा लाल लाल चित्ती आ चुकी है हमारी कचौड़ी में और इनको अब हम किसी प्लेट में निकाल लेंगे। इसको बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स, देखा आपने कितनी जल्दी हमारी कचौड़ी बनकर तैयार हो गई। जब भी आपका मन करे घर में कचौड़ी खाने का, आप इसी तरह से कचौड़ी बना सकते हैं। देखिए हमारी गरम-गरम खस्तेदार कचौड़ी बनकर तैयार है। और भी जो हमने बनाई है वो भी हम फ्राई कर लेंगे इसी तरह से।
ये कचौड़ी आप चाहें तो चटनी के साथ खाएं, चाहे तो दही के साथ खाएं, ये आपको बहुत टेस्टी लगेंगी। हमारे यहाँ तो सभी लोग दही के साथ खाना पसंद करते हैं। आपको अगर चटनी पसंद है तो आप चटनी के साथ भी कचौड़ी खा सकते हैं। तो ये वीडियो हमारी आपको कैसी लगी हम हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारी वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।